हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं ICAR UG 2022 की official cut off second round की कितनी रैंक तक जो है आपको सीट है वो अलॉटमेंट हो सकती है। आप सभी स्टूडेंट्स ने जिन्होंने फर्स्ट राउंड में अपग्रेड किया था और सेकंड राउंड में जिन स्टूडेंट्स को सीट अभी तक अलॉटमेंट नहीं हुई है और वो इंतज़ार कर रहे हैं कि सेकेंड राउंड का मिनिमम कितना रैंक तक आपको सीट अलॉटमेंट हो सकता है। तो चलिए आज इस वीडियो में यही हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपका सेकेंड राउंड का कितनी रैंक तक कौन सा कोर्स है वो अलॉटमेंट हो सकता है। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं बिना आपका टाइम वेस्ट किए हुए। यदि आप चैनल पर नए हो तो डियर जल्दी से आके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं ICAR UG 2022 की कट ऑफ की, जिसमें ऑफिशियल कट ऑफ की हम बात करें कि मिनिमम आपका इतना रैंक रहेगा तो इस साल आपको सेकंड राउंड में भी सीट अलॉटमेंट हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे और category wise and subject wise हम कट ऑफ की बात करेंगे सेकंड राउंड की मेन कट ऑफ। ओके, सबसे पहले आपको एक दिमाग में एक चीज़ रखना है कि इस साल जो आपका सीट अलॉटमेंट हो रहा है, लास्ट ईयर से हम कंपेयर करें तो इस बार सीट भी आपका पाँच परसेंट सीट इंक्रीज हुआ है। जो आपका पंद्रह परसेंट सीटों पे आपका एडमिशन हो रहा था वो इस साल बीस परसेंट सीटों पे हो रहा है। तो काफ़ी में कट ऑफ में काफ़ी गिरावट आपको फर्स्ट राउंड में देखने को मिल गई। जो लास्ट ईयर थर्ड राउंड तक सीट अलॉट, सेकंड राउंड और थर्ड राउंड तक सीट अलॉटमेंट होती थी वो इस साल फर्स्ट राउंड में ही अलॉटमेंट हो गई है। तो इस साल काफ़ी कट ऑफ लो रहने वाली है। इसके पीछे दो रीजन भी आपको है कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कम है, दूसरा नंबर ऑफ सीट्स है वो इंक्रीज हो चुकी है। तो चलिए कमेंट बॉक्स में अपनी रैंक जरूर बताते रहिएगा कितनी रैंक पे आपको सीट अलॉटमेंट हो चुका है, और जिनको नहीं मिला है वो भी अपना कमेंट बॉक्स में रैंक जरूर बताएं ताकि एक डिसाइजन हो, डिसीजन हो सके कि किस राउंड तक आपको सीट अलॉटमेंट हो सकती है। कैटेगरी भी साथ में आपको मेंशन करना है, साथ ही साथ आपने कितना ऑल इंडिया रैंक है ये भी आपको मेंशन करना है। ओके, तो चलिए यहाँ पे नीचे की ओर आपको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम राउंड वाइज बात करेंगे। सेकंड राउंड का कट ऑफ है, यदि आपका इतना रैंक रहा तो BSc AGRICUTURE का कोर्स कितनी रैंक तक मिलेगा। तो BSc AGRICUTURE की हम बात करें तो BSc AGRICUTURE में यदि आपका चार से पाँच हज़ार, क्योंकि अभी तक काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जो अपग्रेड करेंगे, ठीक है, इसमें जो फर्स्ट राउंड में सीट अलॉटमेंट हुई अपग्रेड करेंगे, जिनको अनदर कोर्सेज मिला है जैसे horticulture फिशरीज मिला है तो वो भी अपग्रेड के लिए जाएंगे। तो BSc AGRICUTURE का सेकंड राउंड में कट ऑफ भी हाई रहने वाला है। जब कट ऑफ इसका लो जाएगा वो थर्ड एंड फोर्थ राउंड में जाएगा, जो छः हज़ार या सात हज़ार को वहाँ तक मिलेगा। लेकिन सेकंड राउंड में सभी स्टूडेंट्स अपग्रेड करेंगे, जिनको लगभग आप मान के चलो तो फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट लोग अपग्रेड करेंगे फर्स्ट राउंड वाले, और सेकंड राउंड में मैक्सिमम बच्चों को अलॉटमेंट हो सकती है BSc AGRICUTURE जिनकी रैंक चार से पाँच हज़ार हो और वो जनरल कैटेगरी से बिलोंग कर रहा हो। ओके, अब हम बात करें ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में, तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में यदि आपका रैंक है वो चार से पाँच हज़ार हो और ओबीसी में भी चार से पाँच हज़ार और एससी में यदि आपका पंद्रह हज़ार तक रैंक है तो आपको कहीं ना कहीं BSc AGRICUTURE का सीट अलॉटमेंट हो सकता है। एसटी की हम बात करें तो अठारह के तक, और पीडब्ल्यूडी की आपको पता है कि बहुत सारी सीटें वेकेंट जाती है, तो इस बार भी अभी चौवालीस हज़ार पे horticulture तक कोर्स, फिशरीज तक कोर्स अलॉट हुए है। तो यदि आप BSc AGRICUTURE लेना चाहते हो और अपग्रेड किया हो तो पीडब्ल्यूडी में थर्टी फाइव के तक मतलब पैंतीस हज़ार तक भी आपको सीट अलॉटमेंट हो जाएगी।
वहीं हम बात करें horticulture का सीट अलॉटमेंट के बारे में तो horticulture का आपका यदि सात हज़ार के अप्रोक्स रैंक है और आप सेकंड राउंड में अप्लाई कर रहे हो तो सेकंड में आपका सेवन के और यदि ई डब्ल्यू एस है तो सेवन पॉइंट फाइव के मतलब सात सात हज़ार पाँच सौ रैंक तक, और वहीं ओ बी सी में सात हज़ार पाँच सौ रैंक तक यदि आपका रैंक है तो आपको कहीं ना कहीं सीट है BSc horticulture का सेकंड राउंड में मिल सकता है। क्योंकि वैसे हम देखे जाए तो general E W S O B C की सीटें जो है, सॉरी जो रैंक है वो आपस में क्लोजेस होती है, क्योंकि सीट मैट्रिक्स में कोई भी स्टूडेंट O B C W S का जनरल का सीट भी ले सकता है। ओके, वहीं हम बात करें एससी का, तो एससी में यदि आपका बीस हज़ार तक रैंक है और एसटी की हम बात करें तो पच्चीस हज़ार तक रैंक हो और पीडब्ल्यूडी भी चालीस हज़ार तक भी horticulture का सीट अलॉटमेंट हो सकता है। forestry की हम बात करें तो नौ हज़ार आपका रैंक हो और आप जो है जनरल कैटेगरी से हैं तो यहाँ पे आपको सीट अलॉटमेंट forestry के लिए हो सकता है। ईडब्ल्यूएस में भी नौ हज़ार और ओबीसी में हम बात करें तो नाइन पॉइंट फाइव के तक आपको जो है सीट अलॉटमेंट हो सकती है। एस सी एस टी की बात करें तो सोलह हज़ार, अठारह हज़ार और पीडब्ल्यूडी की हम बात करें तो चालीस हज़ार तक सीट है वो आपका अलॉटमेंट हो सकता है। ओके, यदि आपने पूरे कॉलेजेस आपने अच्छे से प्रेफरेंस में लगाए तो कहीं ना कहीं आपको forestry का सीट इतनी रैंक पे अलॉटमेंट हो जाएगा। वहीं हम बात करें फिशरीज़ की, फिशरीज़ का आपका नाइन के, टेन के, टेन के और एस सी एस टी की हम बात करें तो अठारह से लेके आपका बीस के तक यदि चौबीस के तक रैंक है तो आपको यहाँ पे सीट अलॉटमेंट हो सकती है। पीडब्ल्यूडी की हम बात करें तो बयालीस हज़ार तक आपको यहाँ पे सीट अलॉटमेंट हो जाएगी, क्योंकि काफ़ी सीट्स हैं वेकेंट जाती है। अब यहाँ पे Btech बायोटेक्नोलॉजी की हम बात करें तो यदि आपका रैंक है, देखो Btech बायोटेक में होता क्या है कि दो प्रकार के स्टूडेंट हैं जिनके पीसीबी सब्जेक्ट होता है और जिनके पीसीएम सब्जेक्ट होता है, ठीक है। दोनों स्टूडेंट इस कोर्स को कर सकते हैं। तो पीसीएम जो स्टूडेंट है उनका हाई रैंक पे भी Btech बायोटेक मिल जाता है, लेकिन पीसीबी वाले स्टूडेंट्स को हाई रैंक पे सीट अलॉटमेंट नहीं होती है Btech बायोटेक की, ठीक है। तो यदि पीसीबी की हम बात करें तो पीसीबी की यदि आपका रैंक है आठ से आठ, एट पॉइंट फाइव और एट पॉइंट फाइव यदि आपका ओबीसी में हो तो यहाँ पे सीट अलॉटमेंट हो सकती है Btech बायोटेक की। और एससी में पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार और वही पीडब्ल्यूडी की बात करें तो चालीस हज़ार तक यहाँ पे सीट है वो अलॉटमेंट हो सकती है। तो ये आपका Btech बायोटेक कोर्स के लिए हो गया, जिसपे आपका पीसीबी एंड पीसीएम दोनों स्टूडेंट है इस कोर्स को कर सकते हैं। अब हम बात करें अनदर Btech के कोर्सेज को, जिसमें Btech agriculture engineering, food technology and dairy technology courses available होते हैं, ठीक है। तो इनकी आपको पता होगा काफ़ी हाई cutt off रहता है, हाई रैंक पे इनको ये कोर्सेज अलॉटमेंट हो जाता है। रीज़न आपको पता है क्योंकि ये जो पीसीएम के जो स्टूडेंट हैं, ओनली पीसीएम के स्टूडेंट इस कोर्स को करते हैं और साथ ही साथ पीसीएम के जो स्टूडेंट हैं वो आपका BSc agriculture, horticulture courses and Btech biotech भी कोर्सेज, तीन कोर्सेज और तीन कोर्सेज कर सकते हैं, जिससे इनका cutt off है वो Btech food technology and dairy technology and agri में आपका बहुत कम जाता है, ठीक है। हाई रैंक पर भी इनको सीट है वो अलॉटमेंट हो जाती है। तो यहाँ पे हम बात करें Btech agriculture इंजीनियरिंग की, तो Btech agriculture इंजीनियरिंग में यदि आपका जनरल कैटेगरी से है और आपका रैंक अठारह के के आसपास आ रहा है, मतलब अठारह हज़ार के अप्रोक्स यदि आपका रैंक हो तो यहाँ पे आपको सीट मिलने का चांसेस है। ओबीसी की हम बात करें तो उन्नीस के तक, और वहीं हम बात करें आपका ईडब्ल्यूएस में तो उन्नीस हज़ार तक आपका सीट अलॉटमेंट हो सकता है सेकेंड राउंड में। अब उसके बाद में हम बात करें S C and S T में तो तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार तक, और वहीं पीडब्ल्यूडी की बात करें तो चालीस हज़ार तक सीट अलॉटमेंट हो सकती है।
उसके बाद में हम बात करें फूड टेक में, फूड टेक की हम बात करें तो अठारह के, बीस के और उसके बाद बीस के, और वहीं एस सी एस टी की बात करें तो तीस हज़ार और पैंतीस हज़ार तक यहाँ पे सीट अलॉटमेंट हो सकती है for Btech food technology के लिए। ओके, डेयरी टेक्नोलॉजी की बात करें तो बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार और पंद्रह हज़ार और बाईस के एस सी एस टी के लिए, बाईस यदि बाईस हज़ार आपका रैंक है तो आपको डेयरी टेक्नोलॉजी एंड उसके बाद एस टी की हम बात करें तो अट्ठाईस अट्ठाईस हज़ार तक आपको सीट अलॉटमेंट हो सकती है डेयरी टेक्नोलॉजी की। ओके, वहीं पीडब्ल्यूडी की बात करें तो यदि चालीस से पैंतालीस के बीच में यदि आपका रैंक हो तो यहाँ पे आपको सीट अलॉटमेंट हो सकती है। ठीक है, तो ये आपका सीट मैट्रिक्स हो गया। और यहाँ पे अभी आपको देखो काफ़ी स्टूडेंट ये सोच रहे होंगे कि ये जो डाटा है आपका फर्स्ट राउंड के कट ऑफ आपको देख लिया होगा सभी स्टूडेंट्स ने, यदि नहीं देखा तो उनके वीडियोस भी आपको हर कॉलेज वाइज कट ऑफ का पता जल्दी ही आपको वीडियोस मिल जाएंगे। ठीक है, तो उसके लिए आपको चैनल को जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लेना है। जो भी हमारे पास पर्सनल काउंसलिंग के स्टूडेंट हैं, जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं उनके हम अलॉटमेंट आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाने वाले हैं कि कितना फर्स्ट राउंड के स्टूडेंट्स को सीट अलॉटमेंट हो चुका है। ठीक है, अब सेकंड राउंड में देखो ये होगा कि अभी काफ़ी स्टूडेंट्स ने अपग्रेड किया तो उनको भी सीट अलॉटमेंट होगी, सीट उनका एक्सचेंज होगा। ओके, जैसे कि किसी को कॉलेज वो नहीं चाहिए तो वो अपने स्टेट में लेना चाहता है तो उसको वैसे कॉलेज इंटरचेंज हो सकते हैं, बाकी कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। जबकि इस बार जो है आपका लगभग सीटों में, ठीक है, सिक्सटी परसेंट सीटों में इस बार एडमिशन हो जाएगा। तो जिन स्टूडेंट्स का सेकंड राउंड में सीट अलॉटमेंट हो जाता है उसका आगे की प्रोसेस भी वही रहेंगी जो हम अनदर वीडियोस में आपको समझा देंगे। ठीक है, तो अभी तक फिलहाल चैनल पे बने रहिए एंड चैनल पे यदि आप नए हो या वीडियो को आप पहली बार देख रहे हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट बॉक्स में अपना रैंक, ठीक है, ऑल इंडिया रैंक, उसके साथ कैटेगरी और उसके साथ आप जो है अपना कौन सा सब्जेक्ट से एग्जाम दियो वो मेंशन करना मत भूलिएगा, ताकि हम आपको डिसीजन आपके कमेंट्स का रिप्लाई दे सकें। यदि ये तीनों आपने प्रॉपर कमेंट किया होगा तभी हम आपके रिप्लाईज दे पाएंगे। ओके, और उसके साथ ही साथ क्योंकि आपको पता होगा कि सब्जेक्ट का इफेक्ट पड़ता है इसलिए सब्जेक्ट जरूर मेंशन कीजिए। तो चलिए आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care. Channel को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।